सपनों का साहस प्राची एक छोटे से गाउं में रहती थी, जहां सभी लोग एक दूसरे के साथ मिल जुल कर रहते थे। उसकी आँखों में सपने और उसके दिल में बहुत सा जोश था। एक दिन उसे रात्री के समय बहुत सारे चमकते हुए तारे दिखाई दिये। एक तारे ने उससे कहा प्राची तुम्हें एक अनोखी यात्रा के लिए तैयार होना होगा। तारे की आवाज में एक मिठास थी जो प्राची को खीच लेने लगी। फिर प्राची ने कहा लेकिन मैं कहा जा रही हूं। तारे ने हंस्ते हुए उत्तर दिया। तुम्हें अपने सपनों की खोज में जाना होगा प्राची। तुम्हारी मंजिल तुम्हारे सपनों की उच्चता में है। प्राची ने एक आकाशिय यान में बैठ कर अपनी यात्रा शुरू की। यान उपर उड़ने लगा, एक धीमी सी तारों की मधुर आवाज सुनाई देती थी। धीरे धीरे यान एक सपने की दुनिया में पहुँचा, जहां फूलों की बातें और पंखों की बोली चलती और वहां एक जादूई वन में पहुँचकर प्राची को एक रहस्यमय व्रक्ष मिला। वह व्रक्ष बोला, प्राची बेटा तुम्हारे सपने हमेशा के लिए सच हो सकते हैं, मगर तुम्हें उन्हें पूरा करने के लिए साहस की आवश्यक्ता है। यह सुनकर प्राची व्रक्ष से कहा, मुझे अपने सपनों को पूरा करने के लिए क्या करना होगा। व्रक्ष मुसकराया और एक जादूई कुंजी दे। जादूई कुंजी से प्राची ने खुद को अन्य दुनियाओं में ठाला, और वो एक सुनहरे बादल के उपर बैठ कर वह अपने सपन की दुनिया में थी, परन्तु एक दिन एक अज्याद समस्या ने उसे को घेर लिया, एक रहस्यमयद्वार से एक अज्याद शक्ति ने प्रवेश किया, प्राची को व्रक्ष की उपदेशना याद आई और उसने जादूई कुंजी का सही उप्योग किया, और प्राची ने उस शक्ति का सामना किया और उसे अपने सपनों की दुनिया से बाहर निकाल दिया, फिर से स्वयम पर विश्वास करते हुए, प्राची ने अपने सपनों की पूरती के लिए नई महनत करनी शुरू की, वह एक साहसी योद्धा बन गई, जो अपने सपनों की प्रापती के लिए हर कदम पर जा सकती थी। उसकी यात्रा ने उसे एक साहसी रानी बना दिया, जिसने अपने गाव को गौरवानवित किया। लोग उसके साहस और समर्पन को देखकर प्रेरित हो गए। वह अपने गाव को एक नए सफलता के मौड़ पर पहुंचाने के लिए एक और सपना देखती है। वह अपने साथी साथियों को एकत्र करती है और एक बड़े समर्थन कार्यक्रम का आयोजन करती है। उस दिन सभी लोग मिलकर एक साथ काम करते हैं और वह नए लक्षि की ओर बढ़ती है। सपने को पूरा करने के लिए साथी साथियों की एक जुटता से वह अपने गाव को एक नए उच्चता पर ले जाती है। आखिरकार प्राची ने अपने सपनों को पूरा किया और अपने गाव को सूख समर्धि से भर दिया। उसकी यह कहानी दिखाती है कि हर सपना हकीकत बन सकता है, बस साहस और मेहनत की आवश्यक्ता होती है. इस कहानी से हमें यह सिखने को मिलता है कि हमें कभी भी अपने सपनों का पीछा नहीं छोड़ना चाहिए, चाहे जैसी भी परिस्थितियां क्यों ना हो, सपनों को पूरा करने का सफर सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होता है. इस अनोखी यात्रा ने प्राची को न सिर्फ खुद को पहचानने का मौका दिया, बलकि उसने अपने साथी साथियों को भी संग लेकर एक बहतर भविश्र की और बढ़ने का साहस दिखाया. और इसी से हमें यह सिखने को मिलता है कि हर चुनौती के पीछे एक नया सफलता का मोड छुपा होता है, जिसे हमें खोजना होता है. आखिर में हमें यह याद रखना चाहिए कि हर किसी की कहानी में एक मज़ेदार और सबक छुपा होता है जो हमें जीवन में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करता है यह थी आकाशिय सफर, सपनों का साहस की कहानी जो हमें यह सिखाती है कि हमारे सपनों की पूर्टी के लिए हमें साहस, आत्मविश्वास और मेहनत की आवश्यक्ता होती है क्या आप भी अपने सपनों की खोज में निकलने के लिए तयार हैं? तो चलिए, अपने सफलता की यात्रा शुरू करें और दुनिया को अपनी कहानी सुनाएं.